एक मिनिट में सीखते हैं Excel के इंपोर्टन फंक्शन इस स्टेटमेंट को यूज करते वाग हम नेम रेंज का भी यूज कर सकते हैं नेम रेंज कुछ नहीं है जहां पर हम एक वैल्यू डिफाइन कर देते हैं एक नेम रेंज की एक्जामपल लट सेसेल स्टाक्स हमें लगता कि हम सेल स्टाक्स बहुत आफ़न उसको दालने के बजाए हम उसको डिफाइन कर देते हैं कि जब भी हम लिखे सेल स्टाक्स तो ले ले 1.25 वाल्यू एक्जामपल यहां देखते हैं यह एक हमारे पास data table है इधर उसका total किया हुआ है अब name range को define करने के लिए हमें जाना होता है formula bar पर यहां और यहां से name manager और यहां पर आप new select कर देंगे तो यह इस तरीके से open हो जाएगा जैसे यहां पर define किया हुआ है shipping और scope मतलब हम पूरे workbook में इसको cover करना चाहते है और comment आपके reference के लिए और refers to यहां हमने उसके value करती कि 1.25 जो है यह मेरी shipping name range की value है correct तो जहां पर भी मैं shipping mention करूंगी मतलब यहां पर वो उसके value 1.25 ले लेगा हमें चाहिए e35 को if e35 यह cell अगर yes है तो excel क्या करी इन दो cell को sum करें और उसे multiply कर दे 1.25 यह हमने mention कर दिया और इसका answer आगया 6.25 अब यहां पर 1.25 के बज़ाए इसको हटा कर हम दाल देते है shipping यहां आप देख सकते है कि उसका name range का tag आगया है tap tap करके उसका select में कर सकते है इस case में भी हमें same value आ गई 6.25 या तो आप वो number mention करो या फिर आप name range दे सकते हैं कोई भी formula यूज करते वक्ते हैं प्रैक्टिस के लिए आप इस sheet को download कर सकते हैं इसकी link description box में है और भी functions के लिए हमारे अगले वीडियो ज़रूर देखें Thank you